नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. पौष माह की शुक्ल पक्ष की एकादशी की तिथि को पुत्रदा एकादशी कहते हैं और पुत्रदा एकादशी का व्रत संतान की प्राप्ति के लिए अमोध है। संतान की सिर्फ प्राप्ति ही नहीं कराता ये व्रत, बल्कि आपकी संतान की समस्याओं का निवारण भी करता है। व्रतों में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण अगर कोई व्रत है तो वो एकादशी का व्रत ही होता है। और एकादशी का व्रत अगर आप नियमित रूप से करते हैं तो आपको मानसिक समस्याओं से भी मुक्ति मिलती है और मन की चंचलता भी समाप्त होती है। साथ ही इस पुत्रदा एकादशी का व्रत करने से अगर कोई हार्मोनल समस्या है तो वो ठीक हो जाता है और धन धान्य के साथ अच्छा स्वास्थ्य भी आपको मिलता है। पुत्रदा एकादशी का व्रत संतान की प्राप्ति के लिए बहुत ही उत्तम है, सर्वोत्तम है। और इस बार ये पुत्रदा एकादशी का व्रत 6 जनवरी 2020 सोमवार के दिन मनाई जाएगी। इस व्रत को रखने के बहुत सारे नियम हैं। आप चाहें तो निर्जल व्रत भी रख सकते हैं या फिर फल और जूस जल पीकर भी रख सकते हैं, ये आपकी इच्छा पर है। वैसे तो निर्जल व्रत तभी रखिए जब आप पूरी तौर पर स्वस्थ हैं। अब हम बात करेंगे संतान संबंधी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए इस व्रत के दिन, एकादशी के दिन क्या करें। देखिए, अगर आपको संतान नहीं है या फिर आप संतान के डेवलपमेंट के लिए चाह रहे हैं कि वो अच्छे से लाइफ में सफल रहे, तब इसके लिए आप क्या करेंगे? संतान प्राप्ति के लिए या संतान की अच्छी जीवन के लिए सुबह सुबह नहा धोकर पति पत्नी संयुक्त रूप से भगवान श्री कृष्ण को पीले पुष्प अर्पित करें, पीले फल अर्पित करें और तुलसी दल अर्पित करें। फिर पंचामृत का भोग लगाइए। अब यहाँ पर आप संतान गोपाल मंत्र का जप करें। ओम क्लीं देवकी सुत गोविंद वासुदेव जगतपते देहि में तनयं कृष्ण त्वामहं शरणं गता। इस मंत्र का जप करें, आपकी इच्छा पर है, वैसे 108 बार कर लीजिएगा। पति पत्नी एक साथ ही आपने जो उन्हें पीले फलों का भोग लगाया है, प्रसाद ग्रहण कीजिए। और एक साथ अगर व्रत रखते हैं तो व्रत भी रखिए, पूजा भी एक साथ करें और प्रार्थना भी एक साथ करें। आपकी प्रार्थना जरूर स्वीकार होगी। और इस बात का ध्यान रखिएगा, अगर इस दिन आप उपवास रखते हैं, तमाम तरह के नियमों का पालन करते हैं तो ज़्यादा अच्छा होगा।
अब हम बात करेंगे अगर किसी मेडिकल कारण की वजह से आपको संतान नहीं हो पा रही है तब क्या करेंगे। कभी-कभी क्या होता है, किसी एक पति या पत्नी में मेडिकल कारण की वजह से थोड़ी सी समस्या आती है, तो ऐसे में एकादशी के दिन भगवान श्री कृष्ण या श्री हरि विष्णु को आप पंचामृत का भोग लगाइए और साथ ही उन्हें तुलसी की माला, यानी तुलसी की लकड़ी की माला आती है, आपको पूजा सामग्री के दुकान में मिल जाएगा, उन्हें अर्पित करें। और एक मंत्र है, ओम क्लीं कृष्णाय नमः, ओम क्लीं कृष्णाय नमः, इस मंत्र का जप करें। और इसके बाद आप तुलसी की जो माला है ना, पूजा वूजा करने के बाद आप इस माला को लेकर, जिन्हें हार्मोनल प्रॉब्लम है या मेडिकल प्रॉब्लम है, वो इस माला को धारण करेंगे, नहीं तो पत्नी भी धारण कर ले तो चलेगा। और इस माला को आप रात में पहन के सोइएगा मत। और दूसरी बात, नॉनवेज खाने के समय इसे निकाल दीजिएगा। अब बात करेंगे, अगर आपके विवाह के पाँच साल लगभग होने चले हैं, चार साल पाँच साल, और आपको संतान नहीं हो पा रहा है, तब क्या करेंगे? तब इस दिन आप दोनों पति पत्नी एक साथ भगवान श्री कृष्ण को पीले पुष्प अर्पित करें, पीले चंदन की लकड़ी अर्पित करें और पीली हल्दी का तिलक उन्हें लगाएं और खुद भी माथे पर लगाएं। फिर वहीं पर बैठकर विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें और प्रार्थना करें संतान प्राप्ति के लिए। अब ये जो आपने पीले चंदन का टुकड़ा उन्हें अर्पित किया है, इस टुकड़े का दो भाग कर लें और पति पत्नी दोनों एक एक भाग को पीले धागे में लपेटकर धारण करें। और ये जो पंचामृत आपने भगवान को अर्पित किया है, इस पंचामृत को प्रसाद के रूप में आप दोनों ग्रहण कीजिए। बहुत सिंपल है इनकी उपासना करना और संतान का वरदान प्राप्त करना। अब हम आपको सबसे अंत में बताएंगे, अगर पाँच साल से भी ज़्यादा हो गया है, संतान नहीं हो पा रहा है, तब क्या करेंगे? तब ऐसे में भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद देता हुआ एक चित्र लगाइए अपने पूजा स्थान पे। अब पीले भोजन, यानी आप पीला बेसन का हलवा भी बना सकते हैं या फिर आपको जो संभव हो आप पीला भोजन बना लीजिए। अब उन्हें भोग लगाइए और यहीं पर बैठकर गजेंद्र मोक्ष का पाठ करें। और आज के दिन से लेकर लगातार सवा महीने, छः महीने, जितने आपको जब तक ये लगता नहीं है कि आपको रिजल्ट मिल रहा है, तब तक आप कीजिए गजेंद्र मोक्ष का पाठ, या फिर सुन भी सकते हैं। और सोने का या पीतल का छल्ला अपनी तर्जनी उंगली, जिसे हम पहली उंगली कहते हैं, अंगूठे के पास वाली उंगली, इंडेक्स फिंगर में धारण करें पति पत्नी दोनों ही। और ये जो पीले भोजन का आपने भोग लगाया है, दोनों ही आप पति पत्नी दोनों ही सिर्फ इस भोग का प्रसाद खाइएगा। और फिर भगवान से प्रार्थना भी करते रहना है आपको, ताकि आपको संतान की प्राप्ति जल्दी से जल्दी हो जाए। तो इस विधि से आप भगवान को मनाइए और जीवन में चमत्कार होते हुए देखिए, क्योंकि उनसे बड़ा और कोई नहीं। और चूँकि सोमवार के दिन एकादशी का व्रत है तो इस दिन आप पास के किसी भी शिवालय में जाकर एक लोटा जल, थोड़ा सा शुद्ध घी लेकर जाएं। थोड़ा सा पहले शिवलिंग पर जल अर्पित करें, फिर थोड़ा सा घी आप शिवलिंग पर लगाएं, पति पत्नी दोनों मिलकर, और फिर शिव जी से प्रार्थना करें संतान प्राप्ति के लिए। शीघ्र ही आपको इसके फायदे मिलेंगे, आपको लाभ होगा। आपके भी आंगन में गणेश जी और कार्तिकेय जी के तरह नन्हे मुन्ने आएंगे। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव। धन्यवाद।